सात्यों नमस्कार तीस का तीस स्रीच मैं आपका पुने अभिनंदन करता हूँ मैं वेला सर यह जो अपनी कलम अपने वाद चैनल है उस पर ये तीस की तीर राजस्तान की बहत्रीन स्रीच पर सारीत की जारी आपके लिए आपका बहुत बड़ा सोबाई यह है कि आप इस चैनल से जुड़े वे हैं और दोस्तों मैं आपसे पुने आग्रे करना चाहता हूँ कि तीस की तीर का परते परसन अपने आप में विसस्ट है और कुछ परसन आपको रीट के परसन पत्र में है जैसे के जैसे छपे मिलने की आसंका है दोस्तों यह बहुत बड़ी बेहतरिन स्रीज है तो जोस्तों आज हम लेते हैं तीस के तीर में अगले तीस परसन दोस्तों जो एकसर परसन है वहां से मैं सुरू करने की कोशिस कर रहा हूँ अराम से देखना निमन में से कौन शाव विकास की गर्प अवस्ता के सही करम को परदस्जित करता है दोस्तों विकास परसव पुर वस्ता से शुरू हो जाता है जिसको बोलते हैं गर्प अवस्ता और गर्प अवस्ता की तीन अवस्ता होती है बीज आवस्ता बुर्णावस्ता और ग्रपस सिस्व अवस्ता जिसको जर्मिनल इंब्रियोनिक और फॉंटल बॉलते हैं दोस्तों आपको अराम से समझा आ गया होगा इसकी कौन चे और मैंने पहले भी बता चाहिए थी कि बुर्णावस्ता के अंदर क्या करता है गर लुप्रेंट आपको द्यान में रखना है चलो हम अगले परसंट के और चलते हैं दोस्तों कि नौजाच शिसू का अकार वे भार कितना होता है आकार यानि उन्चाहिए दोस्तों बहुत इंप्रोस्तिन परशन है आपके विक्मान विकास से सम्मंधित यह दोस्तों आपको को ध्यान में रखना है कि जो नोजात इस्वों होता है जो बेबी बोरन होता है नियो बेबी बोरन जैसे जनमता है तो उसकी लंबाई जो महने को आप माननी जाती है यह जो बहुत इंपोर्टन रूप से डवली एचो के द्वारा परमानी यह काई है उन्नीच पॉइंट पा पॉण्ड होता है भार अब दोस्तों आप इसको सेंटिमेटर मीटर और पॉण्ड को आप किलोग्राम में किस तरीके से चेंज करोगे अपना वर्चन लगा करके कड़ लेना दोस्तों 63 पर्शन पूर उबाई लिवस्ता की अवदी कितनी होती है तो दोस्तों बहुत इंप है जाता है लोता हैं अगा पर शाही तो तो दोस्तों इसका सब्सक्तिक साफ़य करना है तो इसका उप्षेव अगला सक्थ व्यूंपर्टिंट परश्न दोस्तों इस वूसर अकसर पूचे जाते चोश्र पोहां परसंहां very important person दोस्तों आपको बात की जाए तो डीने क्या होता है अनुवन सिख्टत्य होता है डीने और आरेने दो चत्य होते हैं एक्स वाई गुंसुत्र कौन शे होते हैं लेंगिक गुंसुत्र होते हैं लेंगिक स्वरी लेंगिक गुंसुत्र होते हैं क्योंकि और जननकोशिका मे कितने गुंसुत्र रपाए जाते हैं 23 गुंसुत्र रपाए जाते हैं और निर्दार है कौन होते हैं जीन होते हैं तो अनुवन सिखता कि निर्दार है कौन होते हैं दोस्तों ज्यान रखना है जीन होते हैं तो इसके हैं साथ से जो उत्तर सही होगा तो पहले का चार एक का च सी का सग्षक्राइब नहीं दिख रहा पहले में 3 का 2 हो जाएब लगर, लिए रैटीमित नहीं क Zahlen क्योंना सबैसा का भी में कैंल कि हमें मैं क्याytt ow इतल्य होगा दो मैं हरा यह दो क्या सिक ए ठूब बोलते हैं कि चितने गुंशुत्र पाए जाते हैं तेइस गुंशुत्र पाए जाते हैं जिसमें से एक जोड़ी गुंशुत्र यानि एकस और वाई माप पूर्ष में और एकस किसमें महिलाउं में वह क्या होते हैं लेंगि गुन्सुत्र होते हैं तो दोस्तों आपको इंप्पोर्टेंट रूप से यह समझ में आगया होगा वेर इंप्पोर्टेंट ये उसको बोलते हैं हम प्रति गमन का नियम जिससे बोलते हैं कि बिल्कुल ही इसके अंदर क्या आगे हैं उल्टे गुना आगे हैं प्रतिया वरतन का नियम या इसको क्या बोलते हैं प्रतिया गमन का नियम बोलते हैं जैसे कहते हैं कि तेरे पिता जी तो ऐसा था और तू ऐ कैसा कैसे पैदा हो गया तो इसका मतलब पीता जी के बिल्खुल विप्रीद गुणु वाली संतान पैदा हो रही है तो दोस्तुं इसको बहुत है हम प्रत्यागमन का निया में चलो अगला परसन देखते हैं 66 परसन अच्छी उपज के लिए अच्छे बीज और अच्छी धर रिग सक्षित है कि टत वाताव्रन क्या है धरती है तो वुडवर्त के अनुसार क्या है धर्दी कि से संब्ध्यतु तो धर्दी बालक के वातावरण से संब्ध्यत है pięडी हपर बीज का फूस्ता तो क्या करते हैं बालक के वन्सानुक्रम से संबंधित होता है चलो हम दोस्तों अगला परसंदेखते शड़ सट्वां परसंद जब एक बालक को कार ये पुरन करने पर चोकलेट दी जाती है तो वह किस परकार का उदिपित जिस्सें वास्ट्वी के रूप में उदिपित होता है बालक उसके से बोलते हैं अलग में टूक्रा कार में कर दीक्आ है तो फड़न के लिए इसको सब्सक्राइबर्य इसको बोलते हैं और यूपहर लगाकित होता है है यह बाले कि से करता को उसको बोलते हैं primary stimulus तो दो, इंपोर्टен्ट रोपा राचना है अगला परसन देहते हैं दोस्तों फेर important परसने सारे के सारे infant किस भासय का सब्दे तो सुइनभने सी सब्द्द,⁉ लेٹ इनवस्द से मनावा है तो दोस्तों यह इन भेंड किस भाषा ऐसा गास्बद तो दोस्तों आपको दिप्ण में रखना है जो खी उठाने का गुन किसको आप ने अपनी जिवर ना टॉपिक पड़ा करता होतihat वह किसको इंगित करता है यह Θए उप लब्दी परेरक को परदस्थित करता है दोस्तों अगला परसने विकास की कौन सी अवस्ता परसन की अवस्ता कहलाती है तो दोस्तों विकास की जो अवस्ता परसन की अवस्ता है उसको बोलते हम पूरो अबाले अवस्ता क्या बोलते हैं पूरो अबाले अवस्ता दोस्तों अ समय बालक के सीर और उसके सरीर की लंबाई का अनुपात कितना होता है तो दोस्तों यह अनुपात होता है उसका सीर क्या होता है बालक की लंबाई का 25 पीस्ती होता है जहां रखना दोस्तों अते इसका अनुपात जो हाएगा हो आएगा एक अनुपात है चार यह दि दोस्तों आपसे उल्टा भी पूचा साथ सकता है, सरीर की लंबाई और शीर, तो शरीर की लंबाई और शीर होते हैं तो चार अनूपा आते हैं, एक होता है, तो दोस्तों जहां रखना important दोफ से आप, बालक के सारे रिक वर्डियों और विकास को परभावित करते हैं, तो दो कारक होत करता काम करने में चीज़ों को गिरा देता है ये कोश कश केसल का विकास नहीं हुआ है तो दोसतों उसका क्या है महाशफी तो सम्बंदित विकास होता है उसको हम बोलते हैं गामक विकास या जिसको बोलते हैं हम लोको मोटर स्किल डवलाप्मेंट एंग्लिस में वोले तो लोको मोटर स्किल डवलापमेंट या इसका चालन विकास अभी चाही तरीकेसे नहीं वा तो तो घमक कोसल या चालन कोसल बोलते हैं तो दोस्तम उत्तर कौन सा होगा डी तो चलो हम अगले परसन के ऊछाते rein बीणा किसी कैसलों युछा जाता है 90 के विगास की कितनी अवस्ताइं युछाथ वह आट है पर्मुक्षक्स संस्त्री कोन है निजी परके है तो दोस्तों इसको बोलते हैं इसको बोलते हैं इसक पर सबसे पहले जो ज्रान दिया था वह किस ने दिया था मेरीड मेरे मिडन जान दोस्तों आपता नो एक्सव समिन पोधाना Дोस्तों में दोस्तों यह चाहे nggak न characterized करते है किया आप可मेंट करते हो या में नहीं करते हो यह उन्हेट लिए कि दो लिखित में से कौन सा विप्षयरत व्याबहार का अनग्सन सव Hadi बहुत इंपोर्टेंट मैंने कहा था कि अभिप्रेजित क्या करती है गोल डारेक्टेड भी हैवेयर कराती है व्यवार को किस की ओर दिशा देती है लक्षे की ओर तो दोस्तों व्यवार में दिशा अभिप्रेजित व्यवार का लक्षन कौन सा होगा व्यवार में दिशा तो 했는데 दोस्तों नियह सेकेंड़ के सिलेबिस में आधितों का पर चता है और इसकेंड़ किसेलिमस में नहीं है लोस्तों अगले बात कि अगधर परसंद की और चलते आइब दोस्तों प्पालाएक वर काम मस्तार प्छिंतकों ड्रशनियुआ परिवर्तर आपा सबसित नहीं लाया सकता है दोस्तों इंपोर्टेंट रूप्चें जहां रखना दक्सनी हस्त और वाम बस्त आप अराम से जानते होंगे चलो हम अगले पर्शन की बात करते हैं लग बग अठारा फाल की प्लस बीट बन जाती है यानि जो अभी प्लस बीट आ रहा है जब ऑक्सिजन लेवल की बात करते जो प्लस बीट कितना है अभी बहुत करोना में यह काम तल रहा है तो दोस्तों अठारा वर्श की आयू में जो प्लस बीट है वो कितनी होनी चाहिए सत्तर परती मिनिट होनी चाहिए चलो हम अगली बात करते हैं दोस्तों एक बालक अक्सा में पेंसिल पकड़कर लिखने और पुस्त के पेज पल्टने में ऐसक समय इस परिष्टिते में हस्त नियंत्रन में सुधार करने तो निमन में से कौन कौन सी गतिवीदियां सांचालित की जाएगी तो दोस्तों इसमें कौन से कोसल का विकास करना है बालक में लेखन कोसल का तो लेखन कोसल में क्या हम क्या करेंगे पर क्या करएंगे एक्टिविरिटी किरेंगे का flirtosh पर क्या करवाइङे pencil पखिड कर कर keer कि उसको क्या करेंगे चर्मरान ह्म करवाइँगे दोड़ लगने से कोओ फायदा ने है और 13 की दबने वाले वह स्टू देंगे और शोगी किया कराएंगे परेटिस करवाएंगे तो दोस्तों इसका उतर होगा A ओर 4 Odin c कौन सा होगा सी चलों अगला परसंदेखते हैं दोस्तों त मैं शीमा परसंट ऑस तो वेरियां नगुशन भूत थेंगे लिए को सारहनीट और आपकी ये पर्शन बहुत बाहर आते हैं कि खेल का कौन सा बरकार है तो दोस्तों आपको पता हो तो कुछ ती कैसा खेल होता है युदा आत्मक खेल होता है सत्रंज कैसा होता है दोस्तों सत्रज में हम क्या लगाते हैं दिमाग लगाते हैं तो वीचार आत्मक खेल होता है दोस्तों नाटक कैसा होता है नाटक में क्या करते हैं हम भाव विवनिया करते हैं दोस्तों कभी रामन का चेहरा पदलते हैं तो कभी राम के रूप में आ जाते हैं तो इसको बोलत पानी का खेल होता है तो दोस्तों आप इसका मिलान करके इसका उत्तर निकाल लो और कमेंट बॉक्स में कमेंट करो कि गुरुजी इस पर्शन का उत्तर यह है दोस्तों इंपोर्टेंट रूप से घ्यान रखना आपको सब बता दिया गया है निमन लिकित मेंट से मुल्यांगन का कौन सा परमुक चरण नहीं है तो दोस्तों मुल्यांगन में उद्यस्यूं का निर्दान भी सामिल होता है अधिका मनुभो भी सामिल होते हैं और व्यावार परिवर्टन भी सामिल होते हैं कौन से सामिल नहीं होते हैं आपने मुल्यांगन का आधार नहीं है तो दोस्तों उद्यस्यों का निर्दार न व्यवार परिबढ़ते हैं अधीग में क्या होते हैं मुल्यांगन के चरण होते हैं स्टेप्स होते हैं और रूची का सवरूप क्या होता है मुल्यांगन का चरण है नहीं होता है दोस्तों हम चसेत्रों में रटने की परवर्ती को रोकने के लिए किसे पर्षंप पूछे जाने चाहिए तो च्छात्रों में रठने परवर्ती रोखने का ये की तरीका है उसके क्या पूशे जाए अगला परसन देखते हैं । Labor इसकापसर दो लो डिदेनें सबसे वीदी काम अच्ची होते है। तो ऌती ई है प्रेक्षेपी टक्नीग लेकिन जो सबसे उप्योक्त वी दिया वह कौणसी होती ए प्रसनावली प्रदस्टन विदी इसका क्या हो Makes मैं हिंदी फिल्म में हुना दोस्तों आपने देशी होगी में हुना फिल्म यह ध्यारति की विद्यों और विद्याले में परवय्यों के निमिन में से किस परकार के अवलोकन प्रियुक्त किया था तो दोस्तों यह हम किसी के साथ में रख कर गए किसी दूसरे से यह हम सीखते हैं यह अवलोकन के मादेम से तो उसको बोलते हैं सहे भागी अवलोकन कौन सा बोलते हैं सहे भागी अवलोकन कौन सा बोलते हैं सहे अवलोकन कौन सा होगा से बागी अवलोकन चलो हम चलते हैं अगले पर्शन क्यों है कक्सा कक्स प्रिष्टितियों में सर्वेदर्षे साइक सामगरियों का परियोग में लेते समय सिक्सक का निमन में से कौन से सूत्र का परियोग करता है दोस्तों आपको पता हो तो यदि सर् मूर्त वस्ता में लाने का एक प्रारूप या एक प्रादर्स या नमूना होती है दोस्तों फेicable रोब किया है एक परद्वे का नमूना है जिसे बालत क्या समझते हैं गलोब को देखकर परफ़ी करके मूर्थ रूप जैसे उस्के सामने तो दोस्तों उसमें कौन से सुत्र का प्रियों करते हैं मुर्थ से अमूर्थ तो दोस्तों सर्वे दर्शिय शामगिरियां जितनी भी होती है वह बालग यह हमारे क्या करती है अमूर्थ तत्यूं को कक्सा में मूर्थ रूप में लाने की कोशिस करती है फिर हम उसको मूर्थ रूप में बता करके हम उसके अमूर्थ तत्यूं का क्या करते हैं वर्गी करना करते हैं तो दोस्तों उत्तर कौन सा होगा मुर्थ से अमूर्थ और दोस्तों जो नप्विया पसने सिसी कार्थ सब जानते हो कंट्यूनियूस एंड कॉंप्रेंसिव एविलेसन जिसको बोलते हैं सथा तो और भी आपके मुल्यांगन तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें कैसे वीडियो डाले जाने आगे के लिए दोस्तों यह भी आप चाहर करके कमेंड बॉक्स में कमेंड करके जड़ा तो मिनिट का टाइम निकाल करके लिखे अपने मेर्पून समय में से ताकि हम इसके अंदर क्या कर सके सुधार कर सके दोस्तों जल्दी हम एक डिजिटल दुनिया के बहुत अच्छी प्लैटफरम पर आने वाले हैं दोस्तों आपको ख कमेंड बॉक्स में कमेंड करें और इस पर जो भी विचार है आपके इसको जरूर लेकर कि किस तरीके की वीडियो आनते एक आप से मैं बात कर रहा हूं कि बीच-बीच में जो डेस्क्रेप्टी वीडियो डाले जा रहे थे वह क्या साइकलोजी को डालने है आपके लिए य इस टोपिक्स पर वीडियो आपको डालना चाहिए तो मैं आपको डाल दूँगा कोई परेशान ही नहीं तो दोस्तों आपका सने आपका आशिरवात और आपका बहुत प्यार इस चैनल पर बना रहे और दोस्तों मैं इसी आसा और इसी विस्वास के साथ में क्या करता हूं इस वीडियो से विदा लेता हूं दोस्तों अलो अगले वीडियो तक आपको पुने नमस्कार